हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ पनीर की रेसिपी, जिसे कोई भी आसानी से बना सकता है। ये बड़ी ही आसान रेसिपी है, बहुत जल्दी बनकर तैयार होगी इसमें सब्जी। तो चलिए बनाते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर सात से आठ काजू चाहिए। इन्हें हम एक साथ मिक्सी में पीस लेंगे। ये दो रफली काट के मैंने प्याज लिए हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा और सात से आठ लहसुन की कलियाँ। इन सभी चीज़ों को एक साथ में पीस लेंगे। यहाँ पर दो टमाटर, चार हरी मिर्च को मैंने लिया, ये लाल हो चुकी है तो इसको लिया मैंने। इन सभी को भी हम एक साथ पीस करके इस तरह से हम पेस्ट बना लेंगे। और अभी सब्ज़ी बनाने के लिए हमें चाहिए 250 ग्राम के करीब पनीर। इससे हम इस तरह से क्यूब में कट कर लेंगे। छोटा बड़ा जो भी पीस आप कट करना चाहते हो उसे काट लीजिए। मैंने इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में इसको कट कर लिए। देखिए कितना सॉफ्ट पनीर है ये। मैंने घर पर ही बनाया हुआ पनीर लिया है, एकदम से सॉफ्ट। आप जो भी पनीर लेना चाहे मार्केट वाला वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब इस पनीर को हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर मैंने एक चम्मच के करीब घी लिया है। अब हमारा घी गर्म हो चुका है। इसमें हम ये पनीर के टुकड़े डाल देते हैं और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेते हैं। इस तरह से हम इसे पलट पलट कर फ्राई कर लेंगे। देखिए यहाँ पर हमारा पनीर है, अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसको हम अलग से एक बर्तन में निकाल लेते हैं। उसी पैन में हम तेल लेते हैं। ये चार चम्मच के करीब मैंने तेल लिया है। जैसे ही हमारा तेल गर्म होगा इसमें हम मसाले डाल देते हैं। ये मैंने एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, एक तेज़ पत्ता, चार लौंग और आधा चम्मच यहाँ पर जीरा का लिया है। ये सभी चीज़ें इसमें डाल देते हैं और इसे हम इस तरह से चलाएंगे। और जैसे ही हमारे ये मसाले पक जाएंगे अच्छे से, उसके बाद हम यहाँ पर प्याज का जो पेस्ट हमने बना के रखा था वो इसमें डाल देते हैं। हमें प्याज के पेस्ट को लगातार चलाते हुए पकाना है ताकि ये नीचे लग ना जाए, क्योंकि इसमें काजू है, इसका लगने का डर रहता है। इसलिए हमें इसे लगातार इसी तरह से चलाते हुए पकाना है जब तक कि इससे तेल अलग ना हो जाए। यहाँ पर प्याज देखिए हमारा अच्छे से पक चुका है। अब हम मसाले इसमें ऐड करते हैं। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच ही काश्मीरी लाल मिर्च ली है, आधा चम्मच हल्दी का लिया है, आधा चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। एक चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर लिया है। इन सभी मसालों को हम प्याज के साथ अच्छे से पका लेते हैं। देखिए यहाँ पर प्याज बिल्कुल अच्छे से पक चुका है, इससे तेल अलग हो गया। अब इसमें हम जो हमने टमाटर का पेस्ट बना कर रखा था वो इसमें डाल देते हैं। इसे भी हम इस तरह लगातार इसे चलाते हुए पकाएंगे जब तक कि अच्छे से पक ना जाए। यहाँ पर टमाटर भी मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसको हम मीडियम फ्लेम पर ढक करके दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देते हैं जब तक कि इससे तेल अलग ना हो जाए। देखिए यहाँ पर दो तीन मिनट बाद चेक करते हैं, यहाँ मसाले है ना अच्छे से पक चुके हैं, इनसे एकदम से तेल अलग हो गया है, ग्रेवी बड़े अच्छे से तैयार हो गई हमारी। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करते हैं। ये मैंने मिक्सी का जार धो करके रखा था, यहाँ पर आधा कप के करीब पानी डाल देते हैं और इसे भी हम दो तीन मिनट के लिए और पकाएँगे ढक करके, जब तक कि इससे अच्छे से तेल अलग ना हो जाए। देखिए यहाँ पर ग्रेवी हमारी अच्छे से तैयार हो गई। ग्रेवी को आप अपने हिसाब से गाढ़ा पतला जितना भी रखना चाहते रख सकते हैं। अब इसमें हम ये क्रीम ऐड करेंगे। ये मैंने घर की मलाई ली है, इसी को मैंने दो तीन चम्मच के करीब फेंट करके डाल दिया है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और लगातार इसे चलाते रहेंगे, जिससे कि ये हमारी जो मलाई है फटेगी नहीं। आप इसकी जगह पर फ्रेश क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं। और अच्छे से जैसे ये मिक्स हो जाएगी, उबाल आ जाएगा, इसमें हम मसाला ऐड करेंगे। ये मैंने गरम मसाला लिया आधा चम्मच के करीब और थोड़ी सी यहाँ पर कसूरी मेथी डालेंगे, ये भी आधा चम्मच के करीब है। ये आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अब इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे हम दो तीन मिनट के लिए और पकाएँगे जब तक कि ये बड़े अच्छे से पक ना जाए। हम ग्रेवी को ढक देते हैं। इसे दो तीन मिनट के लिए और पकाएँगे जब तक कि इससे तेल अलग ना हो जाए। देखिए हमारे दो तीन मिनट हो चुके हैं। उसके बाद चेक करते हैं, ग्रेवी से एकदम से तेल अलग हो गया है। कितना अच्छा कलर आया है ग्रेवी का। यहाँ पर हमारी ग्रेवी जो सब्ज़ी की बनकर तैयार हो गई है। ये आप किसी भी सब्ज़ी के लिए तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर हम पनीर बना रहे हैं तो ये पनीर के लिए है। आप इसकी जगह पे कोई और सब्ज़ी बनाए तो उसके लिए भी इसी तरह से बना सकते हैं। अब हम इसमें जो पनीर के क्यूब्स हमने फ्राई करके रखे थे वो इसमें डाल देते हैं और इसे हम मिक्स करते हैं और इसे एक मिनट के लिए और पकाएँगे, जिससे कि पनीर के अंदर जो मसालों का टेस्ट अच्छे से चला जाएगा। और यहाँ पर देखिए मिक्स हो चुके हैं। अब इसे हम ढक देते हैं और एक मिनट के लिए और पकाएँगे और इसके बाद हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई है। यहाँ पर एक मिनट हो चुका है। उसके बाद देखिए जो कितना अच्छे से पक कर तैयार हुई, तेल एकदम से अलग हो गया है, कितने बढ़िया कलर आया है सब्ज़ी का और ग्रेवी तो एकदम से बढ़िया वाली तैयार हुई है, एकदम से होटल की में बनते हैं ना सब्ज़ी उस तरह से। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पर मैंने इसको अलग से एक बाउल में निकाल लिया है।
देखिए कितने अच्छे से बनकर तैयार हुई हमारी सब्ज़ी। आप इसे पूरी, पराठा या चावल जिसके साथ आप मर्ज़ी है सर्व कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, bye.